जैसे कि French doctor क्या करते हैं, जैसे कि कोई भी महिला pregnant है, तो उसके बच्चे का सही तरीके से अनमान लगाने के लिए, यानि कैसे उसकी pregnancy है, कोई complication तो नहीं है, बच्चे की धड़कन आई है, नहीं आई है, कैसी बच्चे की growth है, इन सारी चीजों को पता करने के लिए क्या करती है? Ultrasound. अब total जो pregnancy में Ultrasound होते हैं, जिनकी pregnancy एकदब normal होती है, उनके तीन तो समझों होते हैं. जैसे कि मैं आपको बता दूँ कि पहला जो Ultrasound होता है, वो 1-3 महीने में होता है, बूसरा Ultrasound 4-6 महीने में होता है, और 3-9 महीने में होता है. और मुझे comments में जरू share कीजेगा कि आपके pregnancy में अभी कितने ultrasound हो चुके हैं और कौन से महिने में तो आज इस वीडियो में हम discuss करने वाले हैं pregnancy के तीसरे ultrasound यानि कि जो आपका आखरी ultrasound होता है उससे डॉक्टर क्या-क्या पता करते हैं और वो कराना बहुत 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 ज़्यादा जरूरी क्यों है चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो में हूरेशो आप सभी के साथ आप लोगों का तहे दिल से बहुत-बहुत स्वागत करती हूँ आज कि इस नए वीडियो में अगर नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजे क्योंकि बाद में फिर आप भूल जाते हो वीडियो की भावनाओं में खो जाते हो और वीडियो छोड़के चले जाते हो ऐसे ही इसी तरह ये और भी हलफुल वीडियो देखने के लिए हमसे डेली जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करना बिलकुल न भूले तो सबसे पहले बात करते हैं जो आपका प्रिग्नेंसी का लाश्ट अल्ट्रासाउं होता है वो आपको कब कराना चाहिए तो अगर आप आपको डॉक्टर साथ महीने में बोल रहे हैं तो करा लीजिए आठ में बोल रहे हैं तो करा लीजिए लेकिन नॉर्मली जो ये अल्ट्रासाउं होता है जिससे हम बहुत सारी चीजों का पता कर सकते हैं वो आपको कराना चाहिए 34 बीक से 36 बीक या 37 बीक के अंदर अंदर इस टाइम तक आपको करा लेना चाहिए यानि कि आठ महीने के एंड से लेकर नौवे महीने के एक हफते या दो हफते में आपको ये अल्ट्रासाउं अपना करा लेना चाहिए अब क्या क्या इस अल्ट्रासाउं से पता चल सकता है आपको क्यों ये जरूरी है तो बताती सबसे पहली चीज इससे बच्ची के FHR पता चलती है यानि कि बच्ची की हर्ट रेट अब हर्ट रेट लाश्ट के महिनों में पता करना बहुत ज़ादा जरूरी होता है क्योंकि अगर बच्ची की हर्ट रेट गिरती है तो ऐसे में फिर डॉक्टर सीजरेंड डिलेवरी कर अगर आपकी बच्ची की हर्ट रेट नॉर्मल आती है इस अल्टर साउंड में तो घबरानी की बिल्कुल भी जरूरत नहीं आप जैसे की आने वाले दुनों में आपकी डिलेवरी होने वाली है और आप चाहरे हो कि आपकी नॉर्मल डिलेवरी ही हो तो बहुत सारी चीज जड़ी होई इस अल्टर साउंड में आपको पता चल जाती है आप इस अल्टर साउंड से कंफर्म कर लेते हो कि आपकी नॉर्मल डिलेवरी होगी या नहीं तो बहुत से जरूरी चीज़े होती है उसके लिए वो हम जान लेते हैं सबसे पहली चीज होती है वेवी बेट मत तब बच्चे का बजन पेट में कितना है, अगर आपके बच्चे का बजन जो ultrasound में है इस time पे 9 महीने में, वो धाई कलो से लेके 4 कलो तक भी है, तो बिलकुल normal होता है, ऐसे में आपकी normal delivery के chances हो जाते हैं, अब normal delivery के लिए क्या जरूरी है, बच्चे की सही position, तो आप इस ultrasound से ब vertex position, तो इसका मतलब है कि आपके बच्चे की सही position है, normal delivery के लिए आपको घबरानी के जरूरत नहीं है, बच्चे ने सर नीचे अपना कर लिया है, लेकिन अगर ultrasound में लिखा होता है, breech position या transverse position, तो इसका मतलब है कि बच्चा आपका उल्टा है, यानि कि पैर नीचे है और सर parasite या parasite कुछ भी हो सकता है, सर दायवाय हो सकता है, ठीक है ना, तो यह आप ultrasound से clear कर सकते हो, next, total जो आपकी pregnancy है, वो कितने बीक की अभी हो चुकी है, कितने बीक का आपके बच्चे का development हो चुका है, वो भी इस ultrasound से आपको पता चल जाता है, तो उसके according आप समझ सकते हो कि आप delivery के लिए वो होती है, कितना centimeter आपका cervix खुल चुका है, ये भी आपको ultrasound के थुरू पता चल जाता है, और एक और चीज होती है, इंपोर्टेंट वो होता है, आपके गर्व में पानी कितना है, विकिए अगर गर्व में पानी कम होता है, तो भी आपकी ceserian delivery होती है, लेकिन अगर आपके ultrasound में लिखा है, AFI adequate, तो इसका मतलब है, आपके गर्व में जितना पानी है, वो sufficient है, यानि कि सही है, घबरानी की जरुवत नहीं है, तो ये जो चीजे मैंने आपको बताइए, आपकी ultrasound report में सब normal है, तो आप 100% confirm हो जाएए, कि आपकी normal delivery हो जाएगी, घबरानी की बिल्कुल भी जरुवत नहीं है, और साथ ही साथ अगर आपका HB 11-12 point तक है, तो ठीक है, आपका BP normal रहता है, आपको thyroid की problem नहीं है, और भी कोई दिल से जुड़ी हुई, कोई समस्या आपको नहीं है, तो आप घबराइए बिल्कुल नहीं, जल्दी से अपनी ultrasound report आप आपको उखके ऱुड़ी है, जल्दी आपकी नहीं है, आपका है, जल्दी से अपका